Hello everyone, welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है your future spouse personality, dream partner versus reality. तो क्या आपके ड्रीम, dream partner आपको मिलेंगे या फिर reality में आपके पर्सन किस तरीके के होंगे। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. आप इस इमेज से पाइल नंबर वन को चूज कर सकते हो या फिर अपने zodiacsigns से चूज कर सकते हो। उसी तरीके से पाइल नंबर टू है, आप इस इमेज से चूज कर सकते हो या फिर अपने zodiacsigns से चूज कर सकते हो। पाइल नंबर वन, अगर आपने इस इमेज को चूज किया है या फिर आपका zodiacsigns इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं आपके फ्यूचर spouse की PERSONALITY। कार्ड आ रहा है हमारे पास किंग ऑफ कप्स, नेक्स्ट आ रहा है जस्टिस, libra एनर्जी है, नेक्स्ट आ रहा है seven of wands, okay, princess of cups, and last है हमारे पास the star card, aquarius energy. मैं इसे सेट कर देती हूँ थोड़ा सा। तो यहाँ पे जो आपके dream partner की जिस तरीके की आपकी परसेप्शन है कि आपके पर्सन, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, तो वो आपको केयरिंग, लविंग, जेंटल पर्सन और इमोशनल पर्सन चाहिए। यहाँ पर विजडम जो है वो बहुत ज़्यादा आ रही है, तो आपको एक मेच्योर आदमी चाहिए, वाइज पर्सन चाहिए जो आपकी ज़िंदगी में आपका साथ दे सके, हर तरीके से आपको समझ सके, हर तरीके से आपके साथ निभा सके। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी आ रही है जो आप चाहते हो। नेक्स्ट एक और चीज़ है, आप फेयर और बैलेंस्ड पर्सन चाहते हो कि जिस तरीके का वो पर्सन हो कि वो बहुत ज़्यादा फेयर हो, वो ये नहीं कि आ, अपने माँ बाप के साथ या दूसरे लोगों की वजह से जो है आपको हर्ट करे या फिर इस तरीके की चीज़ें कर दे जिसमें जो है आ, ऐसी चीज़ हो जाए कि आपको अनफेयर या अनबैलेंस चीज़ लगे, ठीक है। और यहाँ पर जो है आप ये भी चाहते हो कि ये पर्सन जो है करेजियस हो, ब्रेव हो। अगर कोई चैलेंजेस आते हैं जो कि लाइफ में लगे ही रहते हैं तो उसकी वजह से जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं तो उसको वो अच्छी तरीके से फेस कर पाए, उसके पास वो विजडम हो। क्योंकि यहाँ पे क्राउन चक्रा जो है वो बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट आ रहा है और हार्ट चक्रा भी प्रोमिनेंट आ रहा है। तो यहाँ पर जो है इमोशनल चीज़ और माइंड की जो एबिलिटी है वो दोनों ही बैलेंस्ड होनी चाहिए। इस तरीके के पर्सन आपको चाहिए और दिखने में अट्रैक्टिव हो, चाहे मेन हो चाहे वुमेन हो, और उनकी एक हीलिंग एबिलिटी हो, पॉजिटिव थिंकर हो, ऑप्टिमिज्म वाले पर्सन है कि कोई भी पर्सन अगर कुछ कह भी देता है तब भी वो नेगेटिवनेस में नहीं जाते हैं। तो हर चीज़ का एक सोल्यूशन जो है वो उनके पास मिलेगा आपको, और आप इस चीज़ की वजह से बहुत ज़्यादा उनको पसंद करने वाले, इस तरीके का माइंडसेट जो है वो आपका होगा कि आपको एज ए dream partner मिले। अब देखते हैं कि reality में आपको कौन मिलेंगे। तो यहाँ पे पहला कार्ड आया है लवर्स का कार्ड आया है, जेमिनाई एनर्जी है, फोर ऑफ सॉर्ड्स है, turning in, नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आई है, राइपनेस। डेविल का कार्ड आया है, कंडीशनिंग, एंड नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स, फ्लावरिंग। तो यहाँ पर जो है सिमिलरली जो है वो काफ़ी हद तक आप जो चीज़ें चाहते हो वो चीज़ मिल रही है, क्योंकि यहाँ पे स्टार का कार्ड था आपके ड्रीम में कि aquarius एनर्जी में कि वो हीलिंग वाले पर्सन हो, वो हील कर पाए आपको। आपने जो भी पॉजिटिव नेगेटिव अपनी ज़िंदगी में देखा है जिसमें आप हील हो पाओ, तो वो पर्सन जो है वो आपको हील करेंगे, क्योंकि यहाँ पे फोर ऑफ सॉर्ड्स वाली एनर्जी है। दुनिया जो भी बोलती है उसके बावजूद जो है वो आपका सपोर्ट करेंगे, फाइनेंशियली भी, इमोशनली भी, फिजिकली भी। तो हर तरीके से जो है वो आपको सपोर्ट करेंगे और एक अच्छी लाइफ को जीना चाहेंगे। ये पर्सन आपसे बहुत ज़्यादा इमोशनली अटैच्ड होंगे, जिसकी वजह से आपको ऐसा लगेगा कि इस पर्सन के मन में आपके लिए केयर है, love है और एक अनकंडीशनल love है। यहाँ पर love जो है वो सिर्फ और सिर्फ गिव एंड टेक वाली चीज़ नहीं है यहाँ पे कि आ, तुमने मुझे इतनी चीज़ दी मैं भी तुम्हें उतनी चीज़ दूंगा, नहीं, यहाँ पे ऐसा नहीं है। ये पर्सन जो है गिवर होंगे, नर्चरिंग पावर वाले पर्सन हैं, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो। और हो सकता है, हालांकि सभी लोगों के लिए रेजोनेट नहीं करेगा, लेकिन ये आपके soulmate हो सकते हैं पास्ट लाइफ से। तो सभी लोगों के लिए खासकर रेजोनेट नहीं करेगा, लेकिन फिर भी मुझे यहाँ पे ये चीज़ महसूस हो रही है कि ये पर्सन आपका बहुत ज़्यादा ख्याल रखने वाले हैं। तो चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, आपकी हेल्थ की, आपकी हैप्पीनेस की जो है इस पर्सन को परवाह होगी। दूसरी चीज़ मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगी, जो reality में आपको फ्यूचर spouse मिलेंगे वो जो है नाइन ऑफ पेंटिकल्स वाली एनर्जी के पर्सन है, बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट एनर्जी वाले पर्सन होंगे। तो ऐसा नहीं है कि रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हो गई है या फैमिली लाइफ हो गई है तो वो अपनी ज़िंदगी को जीना छोड़ देंगे या देंगी। अपनी लाइफ भी वो ज़िंदगी में जीना चाहती हैं। पैसे कमाना जो है वो बहुत ज़्यादा उन्हें पसंद होगा। उन्होंने भी जो है अपने बचपन में चैलेंजेस देखे होंगे, जिसकी वजह से उनको ऐसा लगता होगा कि एक मटीरियल सिक्योरिटी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और उसकी वजह से उनकी एक स्टेबिलिटी जो है या सिक्योरिटी जो है, जिसकी वजह से आपको वो जो भी देना चाहते हैं वो सब वो दे पाएँ। तो इस तरीके की एनर्जी है। मुझे यहाँ पे ये नज़र आ रहा है वो मल्टी टैलेंटेड पर्सन होंगे। उनकी हॉबीज़ जो हैं, ज़रूरी नहीं उनका career कुछ और होगा, लेकिन उनकी जो हॉबीज़ हैं वो अलग होंगी। उनको फोटोग्राफी बहुत ज़्यादा पसंद हो सकती है, पेंटिंग बहुत ज़्यादा पसंद हो सकती है, स्कल्पचरिंग जो स्कल्पचर्स बनाते हैं वो ज़्यादा पसंद हो सकती है। कम्युनिकेशन स्किल्स, कम्युनिकेशन स्किल्स से जो है वो कोई ना कोई काम करते होंगे। हालांकि ये भी हो सकता है कि उनका career हो, अगर आरजे हो सकते हैं, रेडियो में काम करते हो, या कहीं पे जैसे न्यूज़ ब्रॉडकास्टर्स, टीवी प्रेजेंटर्स ऐसे हो सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि सभी लोगों के लिए ये रेजोनेट करेगा, रिपोर्टर्स हो सकते हैं। इस तरीके की एनर्जी आ रही है। ये पर्सन ट्रैवल बहुत ज़्यादा करते होंगे, आ, चाहे ऑफिस के काम के लिए करते हो, चाहे अपने पर्सनल गेन के लिए करते हो, अपनी मन की खुशी के लिए करते हो, लेकिन यहाँ पर जो है इसी तरीके की एनर्जी नज़र आ रही है कि वो जो है ट्रैवल करना पसंद करेंगे और आपके साथ ट्रैवल करना पसंद करेंगे। तो जहाँ पर भी वो आ, आपको ले जा सकते हैं, जो ऑफिशियल टूर ना हो, वहाँ पर जो है आपके साथ एक क्वालिटी टाइम को स्पेंड करना बहुत अच्छे से समझेंगे। यहाँ पे एक चीज़ मैं और कहना चाहूँगी, जैसे आपको हीलिंग की ज़रूरत है तो इस पर्सन को भी हीलिंग की ज़रूरत है। चाहे चाइल्डहुड में बहुत ज़्यादा चैलेंजेस देखे हों, मदर फादर नार्सिसिस्टिक हो सकते हैं, कोई बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड रहा हो जो नार्सिसिस्टिक हो, इस तरीके की एनर्जी आ रही है कि जो अपने लिए सिर्फ और सिर्फ सेल्फिश इंटरेस्ट को चुन रहा है और इस पर्सन को हर्ट किया गया है, इसकी काइंडनेस का एडवांटेज लिया गया है, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, आपके साथ भी ये हुआ होगा और इस पर्सन के साथ भी हुआ होगा, चाहे ये छोटे पर्सपेक्टिव से हुआ हो चाहे बड़े पर्सपेक्टिव से हुआ हो, आ, लेकिन ये चीज़ जो है वो आप दोनों में ही कहीं ना कहीं सिमिलर होगी, जिसकी वजह से आप दोनों की बॉन्डिंग बन पाएगी। आप भी जो हैं वो बहुत ज़्यादा जो है मैच्योर पर्सन होंगे, समय के जो मतलब आपकी एज है, फिजिकल एज है, बायोलॉजिकल एज है, उससे जो है आप मैच्योर होगे और ये पर्सन भी जो है वो बहुत ज़्यादा मैच्योर होंगे। एक चीज़ आ रही है यहाँ पे डेविल का कार्ड आया, तो यहाँ पे ये पर्सन जो है ना कहना आपको सिखाएंगे, इस तरीके की चीज़ें। जैसे मान लीजिए कई बार लोग जो है प्रेशराइज करते हैं कि ये कर लो, फिर ये कर लो, फिर ये कर लो, और कई बारी व्यक्ति डिसीजन नहीं ले पाता है, फ्रस्ट्रेशन में हाँ कह देता है। तो यहाँ पे ये पर्सन जो है वो आपको ये सिखाएंगे कि कब हाँ कहना है, कब ना कहना है। मतलब यहाँ पे यही चीज़ है कि कार्ड की रिप्रेजेंटेशन भी यही है कि शीप के बीच में एक लायन फंस गया है, तो वो भी जो है अपने आप को शीप ही समझने लग गया है, बट आप लायन हो और वो पर्सन भी जो है इसी तरीके के पावरफुल PERSONALITY के पर्सन होंगे। तो वो जो है आपकी जो इनर जो वैल्यूज़ हैं या कह सकते हैं जो इनर PERSONALITY है वो उभर कर आएगी जब आप एक दूसरे के साथ हो जाओगे। यहाँ पे जो है पैशन की बात अगर करें तो भी वो जो है बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल का रहेगा कि आप दोनों के बीच में जो पैशन रहेगा वो एक इमोशनल फुलफिलमेंट के थ्रू पैशन रहेगा। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी आ रही है कि ऐसा नहीं लग रहा है कि अ, सिर्फ और सिर्फ फिजिकल डिज़ायर्स के बारे में सोचा जा रहा है, यहाँ पे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये पर्सन जो है आपसे इमोशनली अटैच होंगे, उसके बाद जो है आपके लिए इनके मन में डीपली जो है अफेक्शन रहेगा। नेक्स्ट आ रहा है फ्लावरिंग का कार्ड है, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। तो आप बिजनेस वुमेन हो सकते हो या मेन हो सकते हो, इस तरीके की चीज़ रहेगी। आप अगर जॉब करते हो इस समय और आपको ऐसा लग रहा है कि आ, मैं तो जॉब करता हूँ, मैं तो बिजनेस नहीं करता हूँ, तो आने वाले समय में जो है आप जॉब करते हुए भी एक बिजनेस चलाना चाहोगे या फिर जॉब छोड़ के बिजनेस चलाना चाहोगे, क्योंकि मुझे यहाँ पे मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम दिख रहा है। यहाँ पे मुझे पैसे की जो इच्छा है वो ज़्यादा दिख रही है कि आप में भी है वो इच्छा और उस पर्सन में भी है। यहाँ पे पब्लिक रिकॉग्निशन भी है आप दोनों के लिए ही, तो हो सकता है आप लोग कोई ऐसा काम शुरू कर दो, धीरे धीरे ही होगा, ऐसा नहीं है कि एकदम से सब कुछ हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे जो है आपके फ्यूचर spouse के साथ इसी तरीके का आ, चीज़ रहेगी कि या तो आप दोनों जॉब करते होंगे तो आप आप दोनों में से एक पर्सन छोड़कर जो है वो बिज़नेस भी स्टार्ट कर देगा, चाहे वो स्मॉल स्केल पे ही हो, बहुत छोटा लेवल हो, लेकिन धीरे धीरे जो है वो एक फ्रूट में तब्दील हो जाएगा। तो इस तरीके की एनर्जी है और ये पर्सन आपको हमेशा सपोर्ट देंगे, इमोशनली भी सपोर्ट करेंगे, फाइनेंशियली भी सपोर्ट करेंगे। जो आपको चीज़ नहीं आती है, जैसे मान लो सिर्फ एग्जांपल के तौर पे कह रही हूँ कि मान लो आप मैथ्स में वीक हो, ठीक है, तो आपको जो है प्रॉफिट एंड लॉस इतना अच्छे से नहीं आता, ठीक है, लेकिन ये पर्सन जो है वो उसको संभाल लेंगे और आपके पास मार्केटिंग स्किल्स है तो आप वो यूज़ करोगे। इस तरीके की बॉन्डिंग के साथ जो है आप लोग अपनी लाइफ को जियोगे। तो यहाँ पर जो आपके dream partner हैं वर्सेस जो reality है, reality में जो है आपके ड्रीम से भी ज़्यादा अच्छे पर्सन आपको मिल रहे हैं। एक चीज़ मैं और कहना चाहूँगी, यहाँ पे लीगल पर्सन मतलब लीगल फर्म से भी रिलेटेड हो सकते हैं, हालाँकि सभी लोगों के लिए रेजोनेट नहीं करेगा, लेकिन अगर लीगल फर्म से वो रिलेटेड होंगे तो अभी जो है वो फुटस्टेप्स है, स्टेपिंग स्टोन्स है कि धीरे धीरे जो है ये पर्सन अपना नाम कमाएगा और जहाँ पे भी आप रहते हो, चाहे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कमाए धीरे धीरे, या फिर <clears throat> सॉरी, या फिर जो है वो नेशनल लेवल पे कमाए, तो उस तरीके की चीज़ें रहेंगी या उस तरीके के कोर्ट केसेस मिलेंगे जिससे जो है आप दोनों के पब्लिक रिकॉग्निशन में कहीं ना कहीं नाम आएगा। अब वो किस तरीके से आएगा, कैसे आएगा, ये situation पे डिपेंड करता है, बट ये ये चीज़ होगी अगर आप लीगल फर्म से कहीं ना कहीं रिलेटेड हो, और धीरे धीरे होगा, एकदम से जो है कोई भी चीज़ यहाँ पे नहीं हो रही है। चलिए देखते हैं कि और चीज़ क्या कह रही है। <clears throat> तो पहला कार्ड आ रहा है आपके PERSONALITY से related, trust. I accept that my finer voice will always guide me correctly. तो ये पर्सन जो है वो आप पे ट्रस्ट करेंगे, फुली ट्रस्ट करेंगे और आपको भी उन पे ट्रस्ट करने की ज़रूरत है। अगर आपको कोई चीज़ आ, मुश्किल लगती है, क्योंकि कई बार ऐसी PERSONALITY होती है कि ईजिली आप ट्रस्ट ना करते हो, और मैं उसको कभी भी जज नहीं करती हूँ, मेरा काम जज नहीं करने का है। तो आप अपनी इनर वॉइस पे ध्यान देना कि इस पर्सन पे ट्रस्ट किया जा भी सकता है या नहीं। नेक्स्ट आ रहा है forgiveness. I acknowledge that harbouring resentment blocks the flow of love. तो जिस जो लोगों को अगर आप फॉरगिव करना चाहते हो, नहीं चाहते हो या करना चाहते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपकी situation पे। तो आपको फॉरगिव अगर करना है तो आप कर दीजिए, और अगर नहीं भी फॉरगिव करना है तो इनडिफरेंट हो जाना। इनडिफरेंट का मतलब ये होता है कि आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, वो ज़िंदा है या मर गया या कुछ है। और इसमें काफ़ी लंबा समय लगता है। हमारा जो माइंड है वो हमेशा आ, ऐसे लोगों के पास जाता है कि उन्होंने हर्ट किया है, तो हमारे जो मेमोरीज होती हैं, जो सेंसेस होती हैं, वो इस तरीके की होती हैं कि उसमें कहीं ना कहीं एक पेन होता है। लेकिन आप समय के अनुसार जो है वो उन लोगों से इनडिफरेंट हो जाओगे और आप इतने ज़्यादा हार्ड हो जाओगे। तो मैं ये कहूँगी कि आपको अपने ऊपर फोकस करना है, उन लोगों पे नहीं। तो इस तरीके की चीज़ रखना, इस पर्सन के साथ भी ऐसा हुआ होगा, मतलब आपके फ्यूचर spouse के साथ भी ऐसा हुआ होगा और आपके साथ भी ऐसा होगा, और दोनों की ये जो सेम situation है उससे जो है आप दोनों की बॉन्डिंग और ज़्यादा गहरी हो जाएगी। नेक्स्ट आ रहा है relationship, I am attracted to those people who serve my higher good. तो ये पर्सन बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं कि ये पर्सन मेरे लिए सही नहीं है, उसको कट ऑफ करो, जो सही है उसको रखो। और आपके साथ जो है वो एक, मैंने कहा ना कि हीलिंग बॉन्ड में आ जाएंगे कि आप दोनों एक दूसरे को हील कर पाओगे। हो सकता है शुरुआत में आप दोनों को एक दूसरे पे ट्रस्ट करने में भी थोड़ा समय लगे, क्योंकि आपके पास्ट की जो चीज़ें हुई होंगी या लोगों ने करी होंगी आपके साथ, चाहे फैमिली मेम्बर्स ही हों, ज़रूरी नहीं होता कि ब्रेकअप या डिवोर्स ही हो तभी जो है व्यक्ति को आ, कोई प्रॉब्लम होती है। फैमिली मेम्बर्स भी जो है सेल्फिशनेस दिखाते हैं, आजकल बहुत प्रोमिनेंट है। तो इस चीज़ को जो रिलेटिव्स हैं या फ्रेंडशिप है, जो उसमें कहीं ना कहीं किसी पर्सन ने आपके साथ सेल्फिशनेस करी है, काइंडनेस का आपका फ़ायदा लिया है, तो इस पर्सन के साथ भी ऐसा हुआ होगा और उस चीज़ पे आप लोग कनेक्ट हो पाओगे और अपनी ज़िंदगी को खुद बनाना चाहोगे। नेक्स्ट आ रहा है growth, I want to expand my consciousness and my awareness. तो ग्रोथ होगी, आप दोनों की ग्रोथ होगी। यहाँ पे स्पिरिचुअल ग्रोथ भी है, फाइनेंशियल ग्रोथ भी है, फिजिकल ग्रोथ भी है। तो हर तरीके के एस्पेक्ट में आप दोनों जो है खुश रहने वाले हो, ग्रोथ करोगे और अपनी लाइफ को सही डायरेक्शन दे पाओगे। तो चलिए देखते हैं आपके पर्सन की PERSONALITY से रिलेटेड कोई career, कोई रैंडम मैसेज मिल जाए हमें। तो पहला आ रहा है नर्स, डॉक्टर, साइकेट्रिस्ट। हो सकते हैं कि ये ना काउंसलिंग करते हो, डिसेंट होंगे, डिसाइसिव होंगे, अपना डिसीजन ले पाते होंगे जो है, और भाषा जो है वो उनकी अच्छी होगी। नेक्स्ट आ रहा है मेटिकुलस, बहुत ही हल्की मतलब छोटी-छोटी चीज़ों पे भी ध्यान देते होंगे, तो आपके ऊपर पूरा फोकस रखेंगे। ऐसे पर्सन नहीं होंगे कि आ, आपको कुछ प्रॉब्लम भी हो रही है और उनको ना पता चले, तो वो जो है हमेशा आपका ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट आ रहा है ऑनेस्ट, ऑनरेबल। इस पर्सन की बाहर इज्जत बहुत ज़्यादा होगी और फेक इज्जत नहीं। फेक इज्जत वो होती है कि लोग दिखाने के लिए बहुत कुछ करते हैं लेकिन उसके बावजूद जो है वो अंदर से अच्छे नहीं होते। ये पर्सन जो है वो वाकई में अच्छा होगा और ऑनेस्ट होगा। और नेक्स्ट आ रहा है रिजर्व्ड। ये पर्सन जो है थोड़े रिजर्व्ड पर्सन होंगे, तो इनको आ, बहुत ज़्यादा मतलब कह सकते हैं कि थोड़ा समय लगेगा आपसे खुलने में, तो अपनी इच्छाएं जो है वो थोड़ी दिनों बाद या कह सकते हो कुछ महीने बाद ही जो है वो प्रॉपरली आपको बता पाएंगे। तो चलिए देखते हैं लव कार्ड्स कि आपके पर्सन किस तरीके से रोमांटिकली होंगे। तो यहाँ पर जो है दोनों कार्ड्स में मुझे angels के एक तरीके से फेदर दिख रहे हैं। यहाँ पे तो डव है वो पीसफुलनेस को दिखाता है, एक सादगी को दिखाता है। ये पर्सन बहुत ज़्यादा सिंपल रहने वाले पर्सन होंगे।
खुश मिजाज पर्सन होंगे, लेकिन शांति में बिलीव करते होंगे, लड़ाई झगड़ा इन्हें ज़्यादा पसंद नहीं होगा। और दूसरी चीज़ में मुझे दिख रहा है कि ये पर्सन जो है वो कहीं बहुत ज़्यादा गंभीर है, मेच्योरिटी है, रिजर्व तो है ही, लेकिन उनकी शक्ल से ऐसा लगता होगा कि मेच्योर दिख रहे हैं। और मेच्योरिटी जो है कई लोग ऐसे सोच लेते हैं कि बोरिंग है, बोरिंग नहीं है, वो अपने समय से उसके पास इतनी अंडरस्टैंडिंग है या विजडम है जिसकी वजह से ये पर्सन इस तरीके से बिहेव कर रहा है या उसने इतना कुछ सहा है। तो इस तरीके की चीज़ें रहेंगी आप दोनों के बीच में, आपके पर्सन की PERSONALITY में। तो चलिए देखते हैं लव कार्ड्स क्या कहते हैं। तो पहला आ रहा है, you may not always understand why certain things happen, however there is always a higher purpose to the events in your life, through turmoil a blessing will soon be revealed. तो यहाँ पर जो है वही चीज़ है कि आपको ऐसा लगा होगा कभी ना कभी अपनी लाइफ में कि मेरे साथ कुछ इवेंट्स ऐसे हुए होंगे कि जिसकी वजह से आपका मन परेशान हुआ होगा। तो उसमें जो है यही चीज़ आ रही है कि आपके लिए वो एक ब्लेसिंग के तरीके से ही बाहर निकल कर आएगी। नेक्स्ट आ रहा है, don't make decisions based on guilt और what you think you should do, for it is only in being true to yourself that you can be true to others. आपको अपने आप से सच बोलने की ज़रूरत है। ज़्यादातर लोग जो है वो अपने आप को भ्रम में रखते हैं और लोगों से वैलिडेशन चाहते होते हैं कि मैं अच्छा दिख रहा हूँ या दिख रही हूँ या मैं ये काम कर रहा हूँ तो तुम मेरे साथ हो कि नहीं, चाहे वो गलत हो चाहे वो सही हो। तो इस चीज़ को जो है थोड़ा ध्यान रखना कि आप और वो, क्योंकि यहाँ पे जो है हार्ट चक्रा जो है पहले ब्लॉक्ड रहा है, लेकिन अब धीरे धीरे जो है वो खुल रहा है। तो उस चीज़ में अपने बीच में एक ईमानदारी बरतना और उसके साथ जो है आगे बढ़ना। तो चलिए देखते हैं कुछ लव सॉन्ग्स कि ये पर्सन जो है आपके फ्यूचर spouse जो है वो आपको कहना चाहेंगे या एक्सप्रेस करेंगे। तो पहला आ रहा है धीमे धीमे जुबेदा मूवी का, आप इस लिरिक्स को देख सकते हैं। नेक्स्ट आ रहा है कुछ ना कहो 1942 अ लव स्टोरी का। नेक्स्ट देख लेते हैं, अकेले हैं तो क्या गम है, कयामत से कयामत तक का। और एक, एक और देख लेते हैं, मेरा एक सपना है खूबसूरत मूवी का। तो ये हो सकते हैं कि इस तरीके से जो है उन्हें कोई ना कोई गाना पसंद हो या फिर जो है वो अपना लव को जो है वो आपकी तरफ इस तरीके से एक्सप्रेस करेंगे। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। यहाँ पर मैं चार्म्स को सेट कर देती हूँ। तो यहाँ पर एक एंकर आया है, स्टेबिलिटी है आप लोगों के बीच में। एंजल का फेदर आया है, स्वान आई है, हार्ट आया है, सीजर आई है, एक लीफ आई है और एक लव आया है। ओके, मैं बता देती हूँ आपको। तो एंजल का फेदर आया, आप दोनों स्पिरिचुअल पर्सन होंगे समय में, आ, समय कह रही हूँ, ईश्वर में विश्वास करते होगे और समय में भी विश्वास करते होगे, क्योंकि समय ही जो है एक्चुअली में देखा जाए तो इनडायरेक्टली जो है ईश्वर है। तो समय जो है वो बदलता है तो सब कुछ बदलता है। नेक्स्ट आ रहा है स्वान आए हैं तो ये पर्सन बहुत ज़्यादा लॉयल होंगे, आपसे भी लॉयल्टी की उम्मीद करते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है हार्ट आया है तो हार्ट जो है ये पर्सन आपकी तरफ मैंने पहले भी कहा था इमोशनली बहुत ज़्यादा अटैच हो जाएंगे और एकदम से होंगे, आप उतना अटैच नहीं हो पाओगे लेकिन ये पर्सन जो है आपके साथ बहुत ज़्यादा अटैचमेंट कर लेंगे। नेक्स्ट आ रहा है सीजर आई है तो वो जो चीज़ें हैं, जो नेगेटिव चीज़ें करी हैं, चाहे आपके पेरेंट्स रहे हों, रिश्तेदार रहे हों, टॉक्सिक फ्रेंड्स रहे हों, उन सब चीज़ों को कट ऑफ करना है। धीरे धीरे होगा, ऐसा नहीं है कि धीरे धीरे एकदम से कट ऑफ करके सब कुछ व्यक्ति भूल जाता है, लेकिन भूलता एक्चुअली कोई भी नहीं है, लेकिन इतना रहता है कि उस चीज़ का असर जो है वो थोड़ा धुंधला हो जाता है, बस इतना ही होता है लाइफ में। एक मैंने आपको विजडम वाली बात बता दी है तो ये चीज़ होती है। नेक्स्ट आ रहा है एक लीफ आई है, लीफ जो है वो ऑटम सीजन को भी दिखाती है और इसी तरीके की दिखाती है कि ट्री जो है वो लीफ के बिना अधूरा है, लीफ जो है वो ट्री के बिना अधूरी है। तो इस तरीके की चीज़ है, एक न्यू बिगनिंग को स्टार्ट करने वाली चीज़ है कि जैसे स्प्रिंग में न्यू लीव्स आती हैं उसी तरीके से आप लोगों की बिगनिंग होगी। और नेक्स्ट आ रहा है love आया है, तो यहाँ पे ये पर्सन का love जो है या केयर जो है वो आपको दिखेगी अपने आप। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी रीडिंग, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, readings और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Pile number two, अगर आपने इस पाइल को चूज किया है या फिर जो है आपका ज़ोडिएक साइन इसमें से आता है, तो चलिए देखते हैं आपके फ्यूचर spouse की PERSONALITY। आ रहा है हर्मिट का कार्ड आया है, virgo एनर्जी है, ये पर्सन बहुत ज़्यादा वाइज पर्सन होंगे, एनालिटिकल माइंड के पर्सन होंगे। नेक्स्ट आ रहा है नाइन ऑफ कॉइन्स की एनर्जी है, ओके, इंडिपेंडेंट पर्सन है, सेल्फ सफिशिएंट है अपने आप में। नेक्स्ट आ रहा है स्ट्रेंथ का कार्ड आया है, leo एनर्जी है, बहुत ही ज़्यादा हाईली कॉन्फिडेंट पर्सन होंगे, थोड़े से ज़िद्दी भी हो सकते हैं। नेक्स्ट आ रहा है nine of cups, okay, and next है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स। तो यहाँ पर जो आपके ड्रीम पर्सन है या जो मेल हो चाहे फीमेल हो, तो यहाँ पर मुझे इसी तरीके की एनर्जी नज़र आ रही है कि आप ऐसा पर्सन चाहते हो कि माइंड से जो है वो एनालिटिकल माइंड के पर्सन हो, ऐसे नहीं कि आ, किसी ने कुछ कह दिया तो उसके रास्ते पे चल पड़े, नहीं, वो अपना दिमाग लगाए क्या सही है क्या गलत है, अपना डिसीजन खुद ले। तो इस तरीके की एनर्जी आ, आपको चाहिए, ठीक है। और वो अर्थ PERSONALITY में हो, मतलब वो प्रैक्टिकल पर्सन हो, ग्राउंडेड पर्सन हो, स्टेबल पर्सन हो, इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी आ रही है। और यहाँ पे मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगी, इस पर्सन को कहीं ना कहीं स्पिरिचुअली विजडम है, तो या तो आप psychic हैं, psychic हैं, आ, या फिर ये पर्सन psychic हो सकते हैं, या फिर जो है psychic कहने का मतलब मेरा यहाँ पे ये है कि आप दोनों की जो बॉन्डिंग है यूनिवर्स से या ईश्वर से, वो एक अपने ही लेवल पे है, जिसको एक्सप्लेन कर पाना मुश्किल होगा, क्योंकि यहाँ पे इस तरीके की एनर्जी है कि डार्क नाइट ऑफ सोल है।
कि जो सोल है उसने जो है काफ़ी ज़्यादा इवॉल्व हुए हैं अपने आप से। तो ये पास्ट लाइफ को भी जो है अपनी विजडम को लेकर आ रहे हैं, तो आपको इस तरीके का वाइज पर्सन चाहिए होगा। नेक्स्ट आ रहा है नाइन ऑफ कॉइन्स की एनर्जी है। तो नाइन ऑफ कॉइन्स जो है इंडिपेंडेंट एनर्जी को दिखाती है, इन्वेस्टमेंट को दिखाती है, अपने आप में सेल्फ सफिशिएंसी को दिखाते हैं, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो। तो अगर आप एक मेल हैं, फीमेल के लिए देख रहे हैं, तो वो जो है उस पर्सन की बोल्डनेस या स्ट्रेंथ या फिर जो मेंटल एबिलिटी है उसको जो है आप अप्रिशिएट करना चाहोगे। उसकी जो मनी मेकिंग पावर है या बिजनेस ओरिएंटेशन है उसको जो है आप बहुत ज़्यादा एडमायर करोगे कि आपको ये चीज़ अच्छी लगेगी कि सामने वाला पर्सन जो है वो मजबूत है दिमाग से, तो आ, किसी और के ऊपर वो डिपेंड नहीं हो रहा है या हो रही है, इस तरीके की एनर्जी। और अगर आप एक फीमेल हैं, मेल के लिए देख रहे हैं, तब भी आपकी यही इच्छा रहेगी कि वो पर्सन किसी पे भी डिपेंड ना हो या बायस्ड ना हो कि मदर फादर ने कुछ कह दिया तो उनके साथ जो है डिसीजन ले लिया, नहीं, वो उनका अपना एक प्रॉपर डिसीजन होगा जिससे वो अपनी लाइफ में बहुत कुछ करना चाहते होंगे और एम्बिशियस पर्सन जो है आपको चाहिए। नेक्स्ट आ रहा है स्ट्रेंथ का कार्ड आया, तो स्ट्रेंथ जो है लियो एनर्जी को दिखाता है, बहुत ज़्यादा highly confident person, ambitious person, कि उनकी एक पावर है, चलने का तरीका, उठने बैठने का तरीका, हर तरीके से जो है आप लोगों के बीच में एक पावरफुलनेस दिखेगी, एक PERSONALITY में एक आ, कह सकते हैं कि जो पावर है, आ, एक ऑरा जो है उसमें जो है जैसे दमदार इंसान कहा जाता है कि चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, अगर वो फीमेल है तो उनको जो है काफ़ी ज़्यादा एक क्वीन की तरीके से देखा जाएगा और अगर एक मेल है तो उनको जो है एक हाईली पावरफुल PERSONALITY के रूप में देखा जाए। तो आपकी इच्छा इस तरीके की है। नेक्स्ट आ रहा है नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी है। तो नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी है, आपको किसी पे क्रश है, अब वो कोई भी पर्सन हो सकता है या वो सेलिब्रिटी हो, ज़रूरी नहीं है कि टीवी स्टार हो या स्पोर्ट्समैन हो, लेकिन किसी छोटे लेवल पे भी वो सेलिब्रिटी हो सकते हैं जिसमें आप इंटरेस्टेड हो, या फिर जो है आपका कोई क्रश है उसमें आप इंटरेस्टेड हो, तो उस पर्सन को आप एक अपने dream partner की तरीके से देखते हो कि लुक्स में वो अच्छे हैं, बिहेवियर में वो अच्छे हैं, उन्होंने उनको आपकी केयर है और भी जो एस्पेक्ट्स होते हैं वो सारी चीज़ों की वजह से जो है आपको अपने partner में, मतलब dream partner में वो पर्सन दिखते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। तो सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी जो है सक्सेस, विक्ट्री को दिखाती है। आ, आप ऐसे पर्सन को चाहते हो कि उस पर्सन का नाम हो, अब वो लेवल जो भी हो, चाहे छोटा लेवल हो चाहे बड़ा लेवल हो, चाहे नेशनल लेवल हो या इंटरनेशनल लेवल हो, वो किसी न किसी तरीके से पब्लिक रिकॉग्निशन में हो, लोग जो है उनके बारे में जानते हो, बातचीत करते हो, एक आ, कह सकते हैं स्पॉटलाइट में हो, तो वो किसी भी लेवल पे हो सकती है, लेकिन स्पॉट स्पॉटलाइट में हो कि वो उनका इतना नाम हो या इज्जत हो कि जिसकी वजह से उनको जाना जाता हो। तो आपकी जो dream partner है वो जो है इसी तरीके का आप देखते होंगे या सोचते होंगे। अब देखते हैं reality की, reality में आपके किस तरीके के partner होंगे। तो पहला आ रहा है क्रिएटिविटी, थ्री ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, नेक्स्ट आ रहा है सन, इनोसेंस का कार्ड आया है, ओके, abundance. नेक्स्ट आ रहा है रिसेप्टिविटी, एम्प्रेस का कार्ड आया है। और नेक्स्ट आ रहा है nine of cups. Nine of cups जो है वो डबल बारी आया है। तो यहाँ पर जिस पर्सन को आप सोच रहे हो, जिस पे आपको क्रश है या आप सोचते हो कि इस पर्सन के साथ लाइफ बनाई जा सकती है, तो इस पर्सन को ही जो है आप अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करोगे। ये हो सकता है आप में और इनमें जो है फाइनेंशियल चीज़ों में फ़र्क हो। आ, ये मतलब कहने का मतलब ये है कि ये जो थोड़े हैं वेल्दी बैकग्राउंड से आते हों, आपसे जो रिलेशन में हो तो उनसे जो है वो वेल्दी में आते होंगे। तो यहाँ पे थ्री ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आई है। थ्री ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी जो है कोलैबोरेशन को दिखाती है। या तो ये आपके वर्किंग प्लेस पे हैं, या फिर अगर आप स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में हैं और आप किसी पे क्रश रखते हो या आप किसी से बातचीत करना चाहते हो तो ये वो पर्सन है। तो इस तरीके की एनर्जी यहाँ पर मुझे नज़र आ रही है कि आप लोग बहुत ज़्यादा क्रिएटिव पर्सन होंगे, वो क्रिएटिव माइंडसेट वाले पर्सन होंगे। चाहे उनका career या पढ़ाई जो है वो अलग हो, लेकिन उन्हें गिटार बजाना, पेंटिंग करना, फोटोग्राफी करना, कल्चरल इवेंट्स में पार्टिसिपेट करना, डांस करना, जो भी एक हॉबी के थ्रू या कह सकते हैं जो अदर करिकुलम वेल एक्टिविटीज़ होती हैं, उसमें जो है इस पर्सन को बहुत ज़्यादा महारत हासिल होगी, लेकिन टैलेंटेड पर्सन होंगे ये। आप अपने टैलेंट को वो किस तरीके से दिखाते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट होता है। मुझे यहाँ पे ये भी नज़र आ रहा है कि किसी भी चीज़ को, एक नॉर्मल चीज़ को भी सुंदर बनाना, चाहे वो सितारे लगा के बनाना हो या स्पार्कल लगा के बनाना हो, ये पर्सन जो है बर्थडे पे आपको बहुत ज़्यादा एक तरीके से सेलिब्रेशन आपके साथ चाहते होंगे। इस तरीके की, जैसे गाड़ी है तो गाड़ी में जो पीछे का बैक साइड होती है तो वहाँ पे जो है बैलून्स लगा के हैप्पी बर्थडे लिखना और वहाँ पे केक काटना, तो इस तरीके की जो क्रिएटिविटी है वो कभी ना कभी करते होंगे आपके साथ, अगर आप उनको जानते हैं। और अगर आप उन्हें नहीं भी जानते हैं तब भी जो है आपकी जो इच्छाएँ हैं वो ये सारी चीज़ें पूरी करेंगे और अपने आप से करेंगे। तो ऐसा नहीं है कि आपको किस आ, किसी चीज़ को कहना पड़ेगा कि मुझे ये चाहिए, वो अपने आप ये करेंगे। नेक्स्ट आ रहा है सन का कार्ड आया, इनोसेंस आई है। तो यहाँ पे इनोसेंस है, प्योरिटी है, आप दोनों के बीच में इस तरीके की एनर्जी रहेगी कि आ, एक बचपना, बचपना इन द नेगेटिव सेंस में नहीं कह रही हूँ कि आप दोनों को ऐसा लगेगा कि आप लोग बड़े होने के बावजूद जो है आप दोनों की बॉन्डिंग इस तरीके की होगी कि आप एक बचपन जी रहे हो या फिर एक चाइल्डहुड जी रहे हो। तो चाइल्डहुड में जो हमारी फ्रेंडशिप्स होती है वो बहुत ज़्यादा इनोसेंट होती है, कोई धोखाधड़ी नहीं होती है, कोई गेम प्लान नहीं होता, कोई सेल्फिश इंटरेस्ट नहीं होता। तो इसी तरीके से जो है आप दोनों के बीच में बॉन्डिंग रहेगी। तो इस तरीके के रियल पर्सन आपको मिलेंगे। एक चीज़ मैं और कहना चाहती हूँ, इस पर्सन को या आपको परफ्यूम का बहुत ज़्यादा शौक होगा, फ्लावर्स का बहुत ज़्यादा शौक होगा, पर्पल रंग के कपड़े पहनना, वाइट कलर के कपड़े पहनना, अलग-अलग तरीके के हेयर एक्सटेंशन करवाना या फिर कलरिंग करवाना। अब डिपेंड करता है कि आपको क्या पसंद है, ये सबके लिए अलग-अलग होगा क्योंकि ये एक general reading है। लेकिन इस तरीके की चीज़ को अपने आप को अप टू डेट रखना, अच्छे कपड़े पहनना, अच्छा स्मेल करना, अपनी अ, अच्छी बॉडी को मेंटेन करना। तो यहाँ पे ये भी चीज़ है कि आप योगा या जो भी फिजिकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो, और वो डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है, जिम भी हो सकता है, योगा भी हो सकता है, वॉकिंग भी हो सकता है, जॉगिंग भी हो सकता है, स्विमिंग भी हो सकता है। तो वैसी चीज़ है, लेकिन यहाँ पे मुझे इस पर्सन में ये नज़र आ रहा है। नेक्स्ट आ रहा है abundance का कार्ड है। तो abundance जो है वो पूरी तरीके से है, पैसा है, वेल्थ है, इमोशनल फुलफिलमेंट है, विजडम है। और दूसरी चीज़ ये है कि ये पर्सन अपने एम्बिशंस को, जैसे मैंने यहाँ पे कहा था कि नाइन ऑफ कॉइन्स है, यहाँ पे ट्रिपल नाइन आया है, तो ट्रिपल नाइन एंजल नंबर को जाके देख लेना, आपके लिए कोई ना कोई मैसेज होगा जो आपसे रिलेट होगा, ठीक है, तो उसे ज़रूर जाके देखना और अगर हो सके तो कमेंट बॉक्स में भी लिखना। तो यहाँ पे जो abundance का कार्ड आया है वो इस चीज़ को दिखाता है कि आप अपने लाइफ में जो लॉन्ग टर्म की लाइफ है उसमें जो चीज़ करना चाहते हो, चाहे वो पैसे से रिलेटेड हो, चाहे अपनी विजडम हो, चाहे अपनी रिस्पेक्ट हो, तो उसमें जो है आप बढ़ोतरी करते हुए मुझे दिखोगे। यहाँ पे जो है ये पर्सन नर्डी हो सकते हैं, तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ पढ़ाकू पर्सन ही है, सिर्फ पढ़ते रहते हैं और बाकी कोई काम नहीं है, ऐसा नहीं है। लेकिन इस पर्सन को किताबें पढ़ने का शौक होगा और डिफरेंट किताबें, सिलेबस वाली किताबें नहीं, डिफरेंट किताबें, तो डिपेंड करता है कि उनको नॉलेज किस तरीके से गैदर करनी है। अगर कोई आजकल कह रहे हैं कि आ, किताबें नहीं पढ़नी है, तो हो सकता है वो ऑडियो बुक सुनते हों या फिर जो है वो इंटरनेट पे इस तरीके से रिसर्च करते हों जिसमें उनको बहुत सारी नॉलेज मिलती हो। एक चीज़ और है, इनका एक अपना ड्रीम प्लान है, एक अपना गोल सिस्टम है, तो वो उस गोल को अचीव करना चाहते हैं। आपको बताएंगे कि ये मेरा गोल है, लाइफ का ये गोल है, या जो भी एम्बिशियस गोल्स होंगे वो ये आपको बताएंगे, आपको अपना मानेंगे और इस पर्सन के मन में भी ये रहेगा कि आप भी उस पर्सन को अपना मानो। तो इस तरीके की एनर्जी है। यहाँ पे लोटस एनर्जी आ रही है, तो लोटस जो है वैसे इस तरीके का फ्लावर है कि वो जो नेगेटिव सर्कमस्टांसेस हैं उसमें भी जो है एक पॉजिटिवनेस को लेकर उभरता है। हालांकि ये पॉलिटिकल <laughs> पार्टी का भी है, लेकिन चलो उसकी बात नहीं करेंगे। तो यहाँ पे जो वो लोटस जो है वो नेगेटिव सर्कमस्टांसेस में भी अपने आप को पॉजिटिवनेस में रखने वाला पर्सन है। तो इस तरीके के ये पर्सन होंगे, तो उन्हें मालूम है कि किसको अपनी बाउंड्रीज कैसे बनानी है, कैसे सेट करनी है और लाइफ को कैसे जीना है, और खुशी से जीना चाहेंगे, आपके साथ भी खुशी से रहना चाहेंगे, दूसरे पर्सन के साथ भी जो है खुश रखना चाहेंगे। नेक्स्ट आ रहा है एम्प्रेस का कार्ड है, तो ये पर्सन चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, उन्हें बच्चे बहुत ज़्यादा पसंद होंगे, नर्चरिंग पावर वाले पर्सन होंगे, केयर करना या परवाह करना, उसकी उनकी परवाह जो है वो आपको दिखेगी। तो इस तरीके की एनर्जी है। ये पर्सन चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, इनकी फेमिनिन साइड जो है वो आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करेगी, जिसकी वजह से आपके मन में इस पर्सन के लिए बहुत ज़्यादा इज्जत रहेगी, मान सम्मान रहेगा। आपको ऐसा लगेगा कि ईश्वर ने जो है आपको एक ब्लेसिंग दी है, या कह सकते हैं कि आ, आपको कोई ना कोई उपहार दिया है इस पर्सन के थ्रू। जैसे मैंने कहा कि आपको इच्छा होगी कि मेरा dream partner जो है वो इसी तरीके का हो, तो इस तरीके का पर्सन आपको यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट आ रहा है नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी है, खास खासकर यहाँ पे लेजीनेस को दिखाया जा रहा है। तो कभी-कभी आप लोगों के इस तरीके के मूवमेंट्स होंगे एक दूसरे के साथ कि आप बाहर घूमने जाएं या फिर इंजॉयमेंट करने जाएं, तो वहाँ पे जो है आप क्वालिटी टाइम को स्पेंड करना ज़्यादा पसंद करोगे। ऐसा नहीं है कि आ, सिर्फ और सिर्फ काम के ज़रिए ही जो है आप जाओगे कि मतलब आ, मेरे कहने का मतलब ये है कि सिर्फ काम के ऑफिशियल टूर है तभी आप घूमने जा पा रहे हो, जो कि ज़्यादातर मिडिल क्लास फैमिली में होता है, क्योंकि ये पर्सन जो है वो आपको वैसे भी घुमाना पसंद करेंगे। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स की इनकी PERSONALITY से रिलेटेड। तो यहाँ पे पहला आ रहा है love. I commit to practice of seeing the good in all things. तो ये पर्सन जो है आपके आ, मन में अगर जो थोड़ा बहुत छुपा हुआ प्यार भी है वो भी जो है जगा देंगे। नेक्स्ट आ रहा है friendship. I understand that a friend is in my life for a reason. तो आपको ये जो फ्रेंडशिप वाली वाइब्स है वो जैसे मैंने कहा कि एक बचपन दिखेगा कि आप दोनों की जो फ्रेंडशिप है आ, मियाँ बीवी से ज़्यादा मतलब हस्बैंड वाइफ से ज़्यादा जो है आप लोगों की फ्रेंडशिप जो है वो ज़्यादा फ्लरिश होएगी और आप दोनों को एक दूसरे से अटैचमेंट हो जाएगा। नेक्स्ट आ रहा है honesty. I can't always expect the truth from others but I can expect it from myself. तो ये पर्सन जो है वो बहुत ज़्यादा ऑनेस्ट पर्सन होंगे। आ, जैसे कि कई बारी लोग और बहुत सारे रिलेशनशिप में जो मदर फादर बन जाते हैं, जो तीस-तीस साल तक एक दूसरे के साथ रहते हैं, उसमें भी जो है बहुत ज़्यादा झूठ सच चलता है। लेकिन ये पर्सन आपके साथ झूठ नहीं बोलेंगे, चाहे लड़ाई हो जाए, लेकिन ये पर्सन आपसे झूठ नहीं बोलेंगे। तो आपका ट्रस्ट ये तोड़ने वाले नहीं है और ये आपसे भी यही एक्सपेक्टेशन रखेंगे कि आप किसी भी तरीके को घुमा फिरा कर मैनिपुलेट करके बात ना करो, सीधे कट टू कट बात करो। और ये चीज़ सच है, ये चीज़ मुझे बोलनी है। तो इस पर्सन को झूठ से बहुत ज़्यादा नफरत होगी और इससे कभी झूठ मत बोलना, ठीक है। अगर आपको कोई चीज़ बतानी भी है तो उसको प्यार से जाके बता देना, लेकिन इस पर्सन को झूठ मत बोलना क्योंकि रिएक्शन जो है वो बहुत ज़्यादा हार्श हो सकता है यहाँ पे, क्योंकि leo, leo एनर्जी है। leo एनर्जी वाले पर्सन जो है ज़्यादातर जो है वो झूठ पसंद नहीं करते क्योंकि पकड़ लेते हैं कि झूठ क्या बोला जा रहा है और क्यों बोला जा रहा है। नेक्स्ट आ रहा है चेंज आ रहा है। I understand that nothing can grow और इवॉल्व विदाउट मूवमेंट। तो ये पर्सन चेंजेस में बिलीव करते हैं, लाइफ को इम्पोर्टेंस रखते हैं लेकिन उसमें चेंजेस लेके आते हैं। ज़्यादातर लोग जो हैं वो अफ्रेड होते हैं, डरते हैं चेंजेस से कि मुझे बाहर नहीं जाना, मुझे जो है अपने घर के आसपास ही ले लेना है घर, या फिर आ, इस तरीके की चीज़ें। लेकिन ये पर्सन जो है एक्सप्लोरर होंगे, एडवेंचरस पर्सन होंगे, लाइफ में भी और अपने career में भी बहुत ज़्यादा चेंजेस को पसंद करेंगे। इसलिए पसंद करेंगे क्योंकि जैसे मान लो एग्जाम्पल देती हूँ, सिर्फ समझाने के लिए दे रही हूँ, अगर मान लो किसी को हैदराबाद में जाके फिफ्टीन लाख का फिफ्टीन थाउज़ेंड का जो है जंप मिल रहा है, ठीक है, किसी सैलरी में। और ये पर्सन जो है, जो ज़्यादातर लोग जो है वो ये चाहेंगे कि मैं क्यों दूर जाऊँ, मुझे जो है दूर नहीं जाना अपने घर से। ज़्यादातर लोगों की ये मेंटालिटी होती है, लेकिन ये पर्सन जो है वो वहाँ पे जाएँगे। और सिर्फ इसलिए नहीं कि पैसे, उनको ये मन में है कि मैं न्यू सिटी को एक्सप्लोर करूँगा, यहाँ से एक्सपीरियंस लूँगा या लूँगी और वहाँ पे जो है एक और अच्छी जॉब में यहाँ से निकलूँगा। तो हो सकता है आप अपनी लाइफ में इस पर्सन के साथ जो है काफ़ी ट्रैवल करो, डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे रहो, जो भी आप लोगों की career या जॉब से रिलेटेड हो या फिर बिजनेस से रिलेटेड हो, और एक अल्टीमेटली जो है आप किसी और देश में या जैसे कोई भी देश ले लो, चाहे न्यूजीलैंड ले लो, चाहे ऑस्ट्रेलिया ले लो, कनाडा ले लो, यूके ले लो, कोई भी ले लो, तो वहाँ पे जाके सेटल हो। और इस वजह से सेटल हो गए कि वहाँ पे बिजनेस को और ज़्यादा फ्लरिश करना है। तो ये पर्सन धीरे धीरे जो है अपनी एक स्टेपिंग स्टोन के साथ एक जो कह सकते हैं कि लेगेसी को बनाना, तो इस तरीके के पर्सन ये यहाँ पे होंगे। तो चलिए देखते हैं उनकी PERSONALITY से रिलेटेड कि वो किस तरीके की PERSONALITY के हो सकते हैं, या कोई रैंडम मैसेज मिल जाए उनकी PERSONALITY से रिलेटेड। आ गया है I N T G personality mastermind. तो इस पर्सन के मन में जो है बहुत सारी ऐसी चीज़ें चलती होंगी जिसकी वजह से ये पर्सन अपने आप को ऐसा फील करते होंगे कि आ, मुझे ये करना है और इस तरीके से करना है। नेक्स्ट देख लेते हैं प्रूडेंट पंचुअल। तो ये पर्सन जो है बहुत ज़्यादा पंचुअल पर्सन होंगे, वाइस पर्सन होंगे और अपने समय को बहुत ज़्यादा सीरियसली लेते होंगे। तो टाइम वेस्ट ये पर्सन नहीं करते हैं। नेक्स्ट आ रहा ऑब्जर्वेंट। ये पर्सन जो है ऑब्जर्वेशन वाले पर्सन है कि आ, ऐसे पर्सन नहीं है कि किसी ने कुछ कह दिया या कुछ आ, मतलब मैनिपुलेट करने की कोशिश की तो ये पर्सन जो है ऑब्जर्व करेंगे। ऐसे पर्सन नहीं है कि किसी ने कुछ कह दिया और मैंने उसे मान लिया। नेक्स्ट आ रहा है E N F P champion person. तो ये पर्सन जो है वो बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव पर्सन होंगे। तो अगर मान लीजिए अगर ये बिजनेस करते हैं या ये जॉब करते हैं तो ये टॉप मोस्ट पोस्ट पे रहना पसंद करेंगे या फिर जो है अपने बिजनेस को इस तरीके से चलाएँगे। तो कंपटीशन वाले पर्सन है, बहुत ज़्यादा इनके मन में कंपटीशन रहता होगा और लोगों को जो है मतलब हराने के वे में नहीं, लेकिन बहुत ज़्यादा जो है अपने आप को इम्प्रूव करने के वे में ये देखते होंगे। और नेक्स्ट आ रहा है यूथफुल। तो ये अपनी एज से जो है यूथफुल दिखते होंगे, अपनी एज से जो है वो कम दिखते होंगे। मतलब मान लीजिए अगर वो ये थर्टी ईयर्स के हैं तो ये जो है twenty seven, twenty eight, twenty five इस तरीके की एज के दिखते होंगे, क्योंकि ये पर्सन जो है अपने बॉडी पे वर्क करते हैं या करती हैं, इस तरीके की एनर्जी आ रही है। तो चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। तो यहाँ पर जो है मुझे दोनों ही कार्ड्स में ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे फेमिनिन जो है वो बहुत ज़्यादा खुश हैं। तो अगर आप, आप फेमिनिन हैं मतलब जेंडर वाइज, तो आप बहुत ज़्यादा खुश होने वाले हो, क्योंकि आपको जिस तरीके का पर्सन चाहिए था लगभग उसी तरीके का पर्सन आपको मिल रहा है। तो पब्लिक रिकॉग्निशन जो है वो समय के साथ आएगा, लेकिन आएगा ज़रूर। अब वो डिपेंड करता है कि आपके बिजनेस के साथ आए, आपकी जॉब के साथ आए, वो हर पर्सन के लिए अलग-अलग होगा। तो चलिए देखते हैं ये रोमांटिकली जो है लव लाइफ में किस तरीके से बिहेव करेंगे।
तो यहाँ पर पहला आ रहा है embrace through each other you finding the missing piece. तो आप दोनों को जो है एक मिसिंग पीस मिल जाएगा। आप एक दूसरे को एम्ब्रेस करना, हग करना बहुत ज़्यादा पसंद करोगे और इस जो कह सकते हैं कि गले लगाने में या हग करने में जो है वो आप दोनों को ऐसा लगेगा कि आप दोनों को एक मिसिंग पीस मिल गया है। नेक्स्ट आ रहा है give thanks for the blessings of love soon to come your way, know that you deserve to be and have all that your heart truly desires. तो यहाँ पर जो है जो आप चाहते हो आपको वही मिल रहा है और आपकी जो ब्लेसिंग्स है वो जो है आपको ईश्वर खुद ब खुद देंगे। और ये सही समय पर होगा तो जल्दबाजी मत करना, लेकिन जो भी होगा वो आप जैसा चाहते हो उसी तरीके का मिलेगा। तो चलिए देखते हैं, कुछ लव सॉन्ग्स देख लेते हैं। आपके पर्सन अपने लव को किस तरीके से एक्सप्रेस करना चाहेंगे। I love you Bodyguard movie का है, तो अपने लिरिक्स देख लेना कि किस तरीके से वो आपको कुछ कहना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है तुझे देखा तो डी डी एल जे का है। Nothing gonna change my love for you George Benson का है। और एक और लास्ट देख लेते हैं। आ, दिल दिल तो है दिल, दिल का एतबार, मुकद्दर का सिकंदर। आई थिंक ये अमिताभ बच्चन की मूवी का है, मुझे पक्का नहीं पता है, तो आप देख लेना कि कौन सी मूवी का आया है। एक और मन कह रहा है कि निकाल लूँ मैं लव सॉन्ग। तो नेक्स्ट आ रहा है चांद सी महबूबा होगी मेरी। आई थिंक ये अ, मनोज कुमार की मूवी का रहा है। अब हो सकता है मैं गलत भी हूँ तो बता देना कि सही बोला है कि गलत बोला है, ठीक है। तो इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स देख लेते हैं। तो चार्म्स में आया है एक प्लैनेट आया है, ओके, क्रेन आया है, pisces एनर्जी है, एक और प्लैनेट आया है। तो यहाँ पे जुपिटर की एनर्जी मुझे बहुत ज़्यादा नज़र आ रही है। sagittarius एनर्जी के आप हो सकते हो या वो हो सकते हैं, sagittarius एनर्जी हो सकती है, सन मून और राइजिंग। नेक्स्ट आ रहा है जीसस का क्रॉस आया है, तो ये क्रिश्चियन भी हो सकते हैं या आप हो सकते हो, हालांकि सभी लोगों के लिए रेजोनेट नहीं करेगा, लेकिन आप जो हैं हर धर्म में बिलीव करते होगे और इक्वल रिस्पेक्ट करते होगे, ठीक है। तो आप ऑर्थोडॉक्स नहीं होगे और बहुत ज़्यादा जो है आप, अ, एक शांति प्रिय पर्सन होगे कि, अ, कोशिश करते होगे कि कामनेस रहे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे म्यूजिकल चार्म आया है, तो इस पर्सन को म्यूजिक का बहुत ज़्यादा शौक होगा या आपको बहुत ज़्यादा शौक होगा। तो हो सकता है वो गाना लिखते हो या बज-, अ, कोई इंस्ट्रूमेंट बजाते हो या, अ, गाना गुनगुनाना पसंद हो, तो इस तरीके की चीज़ हो सकती है। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी रीडिंग। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, readings और एनर्जीज अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.